Hello student, S N professional classes से मैं हेमंत गुप्ता आज आपके लिए लेके आया बेटा आपका fifth semester का co curricular subject analytical ability and digital awareness के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का संकलन, जैसे कि हम अब तक ले लेके आए हैं। यदि आपने प्रीवियस ईयर पेपर नहीं देखे हैं, प्रीवियस लेक्चर वीडियो नहीं देखे हैं, तो आप उनको ज़रूर कंसीडर कर लेंगे। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, वो है हमारा एक निश्चित कोड में रेड को चौदह लिखा जाता है, उसी कोड भाषा में लर्न को क्या लिखा जाएगा। तो बेटा analytical ability से संबंधित क्वेश्चन है। वैसे तो आपको फर्स्ट प्रायोरिटी में क्वेश्चन रीड करके खुद आंसर बताना चाहिए, फिर उसके बाद हमारे द्वारा बताए गए आंसर से उसे मैच करेंगे तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी होगी। तो चलिए जानते हैं इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री पच्चीस। अब ये पच्चीस कैसे आएगा? तो बेटा इस प्रकार के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हमें सेल्फ सबसे पहले इनकी जो है प्लेस वैल्यू रखनी चाहिए। अल्फ़ाबेट्स की जो है प्लेस वैल्यू रखेंगे। आर की प्लेस वैल्यू क्या है अट्ठारह, फिर ई की प्लेस वैल्यू क्या है पाँच, फिर ए की प्लेस वैल्यू क्या है एक, और फिर डी की प्लेस वैल्यू क्या है चार। अब यदि आप इनका सभी का टोटल करेंगे बेटा, सबको जोड़ेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी एट। यहाँ पर हमारे को रिप्रेजेंट कर रहा है रेड को किसी किसी कोड में चौदह रिप्रेजेंट कर रहा है। चौदह कैसे आएगा? अगर अट्ठाईस को दो से डिवाइड कर दें तो चौदह आंसर आ जाएगा, यानी कि पैटर्न मैच कर रहा है। तो इसी प्रकार हमारे को लर्न की भी प्लेस वैल्यू रखनी है और उसको डिवाइड कर देना है दो से, तो हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। ये देखिए यहाँ पर हमने करके भी दिखाया आपको बेटा, आप इसको अच्छे से समझ लेंगे। इस प्रकार से हमारे को कोडिंग डिकोडिंग वाले क्वेश्चन करने हैं। जहाँ पे भी अल्फ़ाबेट्स आए सबसे पहले उनकी प्लेस वैल्यू रखें, नंबर में कन्वर्ट करने के बाद उनके कोड को पहचानना बहुत ही ईजी हो जाता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन टोयोटा, होंडा, बीएमडब्ल्यू के समान है? नीचे आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और क्वेश्चन क्या कह रहा है कि टोयोटा, होंडा और बीएमडब्ल्यू के समान कौन सा होगा, टीवीएस, बजाज, हीरो या मर्सिडीज। तो बेटा ध्यान रखेंगे ये जो ऊपर नाम दिए गए हैं क्वेश्चन में, टोयोटा, होंडा, बीएमडब्ल्यू, ये सभी फोर व्हीलर कंपनी है, फोर व्हीलर मैन्युफैक्चरर कंपनी है। अब हमारे को ये देखना है टीवीएस का फोर व्हीलर नहीं आता, बजाज का फोर व्हीलर नहीं आता, हीरो का फोर व्हीलर नहीं आता। ये तभी ये तीनों जो हैं टीवीएस, बजाज और हीरो, ये टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर हैं, जबकि मर्सिडीज जो है इसका टू व्हीलर और फोर व्हीलर दोनों सेगमेंट में है। तो इस प्रकार जो क्वेश्चन आ जाएगा ये चौथा आ जाएगा, हमारे को पैटर्न पहचानना है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक निश्चित कोड में रीड को एडर लिखा जाता है तो उसी कोड में लर्न को क्या लिखा जाएगा, कैसे लिखा जाता है? तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है, पहले करेक्ट आंसर जानते हैं। करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार। वो कैसे आएगा इसको जानते हैं। रीड में अगर हम ध्यान से देखें तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट आ रहा है ए, फिर डी, फिर ई और फिर आर. असेंडिंग ऑर्डर में इनको अरेंज किया गया है। उसी प्रकार लर्न के लेटर को भी हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर देंगे। तो सबसे पहले क्या आएगा, ए, फिर ई, फिर एल, फिर एन और फिर आर. तो इस प्रकार हमारा जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर चार आएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रश्न चिन्ह के स्थान पर लुप्त संख्या ज्ञात करो। तो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर लुप्त संख्या क्या आएगी? तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है 225। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। कैसे पहचानना है? जैसे 11 की 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जा रहा है 121। इसी प्रकार 15 की जब हम 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा 225। इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी कोड में ए बराबर टू, एम बराबर छब्बीस और जेड बराबर बावन है तो बैट को क्या क्या होगा, बैट किसके बराबर होगा? तो बेटा ध्यान से देखेंगे, ए की प्लेस वैल्यू क्या होती है वन, एम की प्लेस वैल्यू क्या होती है, मैं तेरा हीरो शॉर्टकट ट्री, जो कि प्रीवियस लेक्चर वीडियो में हमने बताई हुई है आपको अल्फ़ाबेट्स को कैसे याद करना है, उनकी क्या शॉर्ट ट्रिक है। यदि आपने उन्हें नहीं कंसीडर किया तो आप उन्हें ज़रूर चेक कर लें, वहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रिक के माध्यम से बताया कैसे इनको सोल्व करना है। और जेड की जो प्लेस वैल्यू है वो कितनी होती है, छब्बीस। अब यहाँ पे ऊपर जो क्वेश्चन में दिया है ए किसके बराबर दिया गया है, दो के, यानी कि मल्टीप्लाई टू से कर देंगे तो कितना आ जाएगा टू, ऐसे ही तेरह दूना छब्बीस और फिर छब्बीस दूनी बावन। तो बैट की क्या होगी, इसी प्रकार हम क्या करेंगे, बैट की भी प्लेस वैल्यू रखेंगे और फिर उसके बाद उसकी मल्टीप्लाई टू से कर देंगे।
बी की प्लेस वैल्यू क्या है? बी, ई और टी। दो प्लस पाँच ई ज्योति से पाँच और फिर टी से टी ट्वेंटी बीस प्लेस वैल्यू। इनका जो टोटल आ रहा है वो क्या आ रहा है हमारा? टोटल आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन और twenty seven multiply by two करेंगे तो क्या आ जाएगा? फिफ्टी फोर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को कुछ इस प्रकार से आपने बनाना था। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि टोस को ये लिखा जाता है के रूप में कोडित किया जाता है तो इसी कोड में नम जो है किसके बराबर होगा? तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है और इसकी कैलकुलेशन को आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इसको कैसे सोल्व किया है। देखते हैं सबसे पहले कौन-कौन स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जवाब दे पाते हैं। आज का होमवर्क भी रहेगा आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोवा पणजी से संबंधित है, उसी प्रकार गुजरात से क्या संबंधित है? तो बेटा ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा गांधीनगर। गोवा की राजधानी कौन सी है? पणजी। तो गुजरात की कौन सी है? गांधीनगर। ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रिंट डायलॉग बॉक्स खोलने के संयोग प्रयोग कीजिए। To open print dialog box use combination of, किस शॉर्टकट ट्री का प्रयोग किया जाता है प्रिंट डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए? तो बेटा इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, control plus P. Next question है हमारा, निम्नलिखित चिन्ह में प्रश्न चिन्ह में क्या आएगा? एक इमेज दी गई है, फिगर दी गई है, इसमें हमारे को पैटर्न समझ के दूसरी इमेज में क्वेश्चन मार्क के स्थान पर बताना है क्या आएगा। तो ध्यान से देखें, चौदह प्लस सोलह क्या हो जाएगा? तीस, तीस और चौदह चवालीस, चवालीस और छब्बीस जोड़ेंगे तो ये आंसर आ जाएगा हमारा सेवेंटी। इन सब का चारों का टोटल कितना आ रहा है? सत्तर। इसी पैटर्न पर अगर इसको करेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर? डेढ़ सौ आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानून के प्रकार हैं सिविल, फौजदार, सार्वजनिक या ये सभी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ताजमहल आगरा से उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार विक्टोरिया महल डैश से संबंधित है। तो हमारे को ये डैश के स्थान पर बताना है क्या आएगा। तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है कलकत्ता। ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट आंसर है।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा ये बताना है हमारे को। तो बेटा इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से देखेंगे तो ये डिसेंडिंग ऑर्डर है, पचास माइनस पाँच पैंतालीस, पैंतालीस माइनस पाँच चालीस, चालीस माइनस पाँच पैंतीस, पैंतीस माइनस तीस, पैंतीस माइनस पाँच तीस, तो तीस माइनस पाँच क्या होगा, पच्चीस के बराबर होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत का पहला WiFi six ready broadband network launch करने के लिए किस कंपनी ने नोकिया के साथ साझेदारी की है? WiFi six ready broadband network के लिए टाटा प्ले फाइबर ने की है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, फुल फॉर्म से संबंधित है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, अक्सर पेपर में पूछा जाने वाला है, तो अच्छे से तैयार कर लेंगे। आईएसडीएन का पूर्ण रूप क्या है? तो आईएसडीएन की जो फुल फॉर्म होती है वो होती है बेटा integrated service digital network. Option number D इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा आपका। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, वैन का पूर्ण रूप क्या है? तो वैन का जो पूर्ण रूप होता है वो होता है बेटा वाइड एरिया नेटवर्क। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर के सभी भौतिक भाग क्या कहलाते हैं? जिनको हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? हार्डवेयर्स बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंच कार्ड का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? पास्कल, हरमन होलेरिथ, जैकॉर्ड या पावर्स ने? तो बेटा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है Herman Hollerith. Option number B इसका करेक्ट आंसर है। स्टूडेंट्स, ये थे हमारे आज के analytical ability and digital awareness subject के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आप इनको अच्छे से तैयार करें। हमने इसी प्रकार के इम्पोर्टेंट लेक्चर की जो, अ, वीडियोस हैं वो अपने चैनल पर अपलोड कर दिया, उनकी प्लेलिस्ट भी बना दी है। यदि आपने उन्हें नहीं देखा तो उन्हें ज़रूर देख लें और साथ ही साथ इनको अपने अन्य मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इनका बेनिफिट ले सके। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye student and best of luck for your examination.